जयपुर के विद्याधर नगर में बारिश लोगों के लिए आफत बन चुकी है। जयपुर में पिछले दिनों हुई भारी बारिश ने विद्याधर नगर विधानसभा क्षेत्र के वार्ड नंबर 37 के लोगों को भारी परेशानी में डाल दिया है। इस क्षेत्र में जगह जगह नाले, सीवरेज और बड़े बड़े गड्ढे बन चुके हैं, जिसके कारण लोगों में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। हैरानी की बात यह है कि यह क्षेत्र डिप्टी सीएम दीया कुमारी का क्षेत्र है, लेकिन फिर भी लोगों की इस समस्या का हल नहीं हो पा रहा है। डिप्टी सीएम दीया कुमारी के इस क्षेत्र में लोग अपने घरों में कैद होकर रह रहे हैं। क्षेत्र में सड़कें टूटी होने के कारण लोग घरों से बाहर भी नहीं निकल पा रहे हैं। स्थिति इतनी गंभीर हो गई है कि इन समस्याओं के बीच पानी और बिजली की लाइनों का भी टूटना शुरू हो चुका है, जिससे पीने का पानी तक नहीं मिल पा रहा है। परेशान होकर स्थानीय निवासियों ने सरकार और स्थानीय विधायक के खिलाफ धरना प्रदर्शन की चेतावनी दे दी है। लोगों का कहना है कि वे अब सीवरेज के पानी में बैठकर आमरण अनशन करेंगे। स्थानीय निवासियों का कहना है कि सीवरेज के पानी की बदबू और कॉलोनी की टूटी सड़कें आम जनता को परेशान कर रही है, लेकिन शासन और प्रशासन मूक दर्शक बने हुए हैं। उन्होंने कहा कि वे सीवरेज का गंदा पानी भरकर डिप्टी सीएम दीया कुमारी के घर लेकर जाएंगे, ताकि उन्हें भी पता चले कि कॉलोनी के लोग कैसे बदबू में अपना जीवन जीने को मजबूर हो रहे हैं। वहीं लोगों का कहना है कि पांच दिनों तक वे चुपचाप समस्या के समाधान का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जब सात दिन बीतने के बाद भी राहत नहीं मिली तो उन्होंने अधिकारियों से जल्द काम पूरा करने की मांग की है। इस पर अधिकारियों ने काम करने की जगह उनके खिलाफ भी पुलिस में शिकायत कर डराना धमकाना भी शुरू कर दिया है। लोगों का कहना है कि बुधवार को पानी की पाइप लाइन भी टूट गई थी, जिससे अब घरों में पीने का पानी नहीं आ रहा, नहाने को नहीं आ रहा, फ्रेश होने के लिए पानी नहीं मिल पा रहा। वहीं बिजली की लाइन टूटने से लाइट भी बंद हो गई है। वहीं सीवरेज के पानी की बदबू से बच्चे भी बीमार हो रहे हैं। बता दें कि पिछले शुक्रवार विद्याधर नगर विधानसभा के वार्ड सैंतीस की शिवपुरी ए कॉलोनी में सड़क धंस गई थी। इसके बाद सड़क में 22 फीट गहरा गड्ढा और 18 फीट चौड़ा गड्ढा हो गया था। नगर निगम के अधिकारियों का कहना है कि इस गड्ढे को दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सारी गलती आम जनता की है।